महाराष्ट्र की सियासत में पारा तब बढ़ गया जब एनसीपी अजीत गुट के छगन भुजबल शरद पवार से मिलने उनके घर पहुँचे। दोनों की मुलाकात करीब डेढ़ घंटे तक चली। इस मुलाकात के अलग अलग मायने भी निकाले जा रहे हैं, क्योंकि आने वाले कुछ ही महीनों में महाराष्ट्र में चुनाव भी है और एक साल पहले शरद का साथ छोड़कर जाने वाले छगन भुजबल को ऐसी क्या जरूरत पड़ गई कि उन्हें शरद पवार से मिलना पड़ा। ये मुलाकात इसलिए भी चर्चाओं में रही कि शरद पवार ने छगन भुजबल को डेढ़ घंटे बाहर इंतजार करवाया। जब इस ये सवाल छगन भुजबल को पूछा गया तो इस सवाल से छगन बचते हुए नजर आए और अपने बयान में कहा कि शरद पवार की तबीयत ठीक नहीं है। मैं जब उनसे मिलने उनके घर पहुंचा, जब मैं पहुंचा तब वो सो रहे थे। राजनीति में जो बातें जितना सुनने में साफ और सरल लग रही है, उतनी कोई भी बात नहीं होती है। कभी-कभी छोटी-छोटी मुलाकातें कई बड़े संकेत भी दे जाते हैं। क्या ये मुलाकात महाराष्ट्र की सियासत में बड़े संकेत दे रहे हैं? छगन भुजबल और शरद पवार की मुलाकात पर जब सुप्रिया सुले से सवाल पूछा गया तो उन्होंने भी इस मुलाकात पर हैरानी जताई और कहा कि मैं अभी पुणे में हूं और मुझे इस मुलाकात की फिलहाल कोई जानकारी नहीं है। उन्होंने ये भी कहा कि पार्टी में कौन शामिल होगा ये किसी का निजी फैसला नहीं होगा। पार्टी के सभी लोग साथ बैठकर किसी को वापस पार्टी में लेने पर फैसला करेंगे। मजे की बात तो ये है, बीते रविवार को छगन भुजबल शरद पवार पर जमकर बरसे थे। बारामती में बोलते हुए उन्होंने शरद पवार पर मराठा आरक्षण में मामले पर शरद पवार को घेरा और शरद पवार पर मराठा आरक्षण को भड़काने का आरोप लगाया था। तो ऐसा क्या हुआ 24 घंटे में कि छगन भुजबल को कभी अपने पुराने साथी रहे शरद पवार का इतना प्यार क्यों मर गया? साथ ही बिना अपॉइंटमेंट के वो पवार से मिलने उनके घर पहुंच गए। अगर मामला आरक्षण को लेकर था तो आखिर इंतजार क्यों इतना करना पड़ा? शरद पवार से मुलाकात करके लौट रहे छगन भुजबल ने जब सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा कि हमारी मुलाकात मराठा आरक्षण को लेकर हुई। भुजबल ने यह भी कहा कि शरद पवार महाराष्ट्र के बड़े नेता हैं। मराठा आरक्षण को लेकर महाराष्ट्र में कानून व्यवस्था पर हमारी उनसे चर्चा हुई। भुजबल ने कहा कि हमें किसी भी प्रकार का पद नहीं चाहिए, ना मैं विधायक बनना चाहता हूं, ना ही मंत्री पद, बस राज्य में शांति चाहिए, इसीलिए आज मैं शरद पवार से मिला हूं। मराठा आरक्षण को लेकर मराठा नेता मनोज जरांगे 20 जुलाई से एक बार फिर से अनिश्चित काल तक अनशन करने जा रहे हैं। उनकी मांग है कि मराठा आरक्षण के तहत सभी कुनबियों समुदाय को ओबीसी का दर्जा दिया जाए, लेकिन इस आरक्षण को लेकर ओबीसी वर्ग के कई नेता विरोध कर रहे हैं। छगन भुजबल महाराष्ट्र में ओबीसी वर्ग के बड़े चेहरे के रूप में जाने जाते हैं। ऐसे में अगर इस आरक्षण में कोई विवाद होता है तो उनकी छवि खराब हो सकती है, साथ ही चुनाव में भी बड़ा नुकसान हो सकता है।